हेलो गाइस, आपका मेरे चैनल SmartStudy में स्वागत है। आज हम डायरेक्टरेट ऑफ एजुकेशन की तरफ से दी जाने वाली असेसमेंट वर्कशीट नंबर 10 करेंगे, जो कि class7 की है और सब्जेक्ट है मैथमेटिक्स। ये वर्कशीट 30 दिसंबर 2021 की है। तो आइए शुरू करते हैं। आज की वर्कशीट में 10 क्वेश्चंस पूछे गए हैं और हर क्वेश्चन 2 मार्क्स का है। तो क्वेश्चन नंबर 1 देखते हैं क्या कहा गया है। Filling the blank, CP is cost price and SP is sale price. If the cost price higher than selling price, मतलब अगर कोई चीज़ कम में खरीदी गई हो और ज़्यादा में बेची गई हो तो आपको क्या होता है, प्रॉफिट। तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, फर्स्ट में प्रॉफिट। सेकंड देखो, if CP is higher than SP, जब कोई चीज़ ज़्यादा में खरीदी गई हो और कम में बेची जाए तब आपको क्या होगा, यहाँ पे लॉस हो जाएगा। ठीक है, तो ये होगा फर्स्ट क्वेश्चन का आंसर। अब हम देखते हैं second question. By selling a chair of 1450 a shopkeeper lose 10%, what is price did it buy. मतलब उस हमें क्या पूछा है कि अगर किसी भी प्राइस, किसी भी जो एक किसी चेयर है उसको बेचने पर 1450 रुपये में उसको बेची और 10% का उसे लॉस होता है तो वो कितने में खरीदी गई होगी, कितने में बाई की गई होगी। तो आइए करते हैं इसको सॉल्व। तो देखिए एसपी कितना है 1050 और लॉस कितना है 10%। तो फॉर्मूला क्या होता है, एसपी इक्वल किसके होता है, CP multiply 1 minus loss divided by 100। अब हम वैल्यू पुट कर देते हैं 1500, सीपी की जगह, क्योंकि हमें सीपी तो निकालना है, सीपी लिखते हैं 1 माइनस लॉस कितना है 10% डिवाइडेड बाय 100। अब देखो हम क्या करेंगे, वैल्यू पुट करने के बाद जब इसको सॉल्व करेंगे तो देखो यहाँ पे 100 माइनस 10 एलसीएम लेंगे तो इस तरह से आ जाएगा, और जब इसको सॉल्व करेंगे तो 90 डिवाइडेड बाय 100 आ गया। ठीक है, अब क्या करेंगे, हमें सीपी निकालना है। सीपी निकालने के लिए क्या करेंगे, हम सीपी को इस तरफ लाएंगे और इस नंबर को हम क्या करेंगे, इस तरफ ले जाएंगे। 90 बाई 100 है, इसे हम इस तरफ ले जाएंगे। जब इस तरफ ले जाएंगे तो नंबर क्या हो जाएगा, उल्टा हो जाएगा। यहाँ पे क्या आ जाएगा, सीपी इक्वल किसके आ जाएगा, 1450 divided by multiply by 100 by 90। ये नंबर देखो क्या होगा, 100 बटा जो 90 दिया गया है, 100 बाई 90 दिया गया है, ये उल्टा हो जाएगा। तो हमारा आंसर कितना आ जाएगा, जो कॉस्ट प्राइस है कितना हो जाएगा, one thousand nine, one thousand six hundred eleven point one one. ठीक है, अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर 3। देखो क्या कहा गया है, Rajni sold a mobile phone 8000 at the loss of 20% his neighbourhood student, what was the cost price of a Rajni mobile. देखो इसी सा कहा गया कि रजनी ने एक मोबाइल 8000 रुपये में बेचा है जिसमें उसको 20% की 20% क्या हुआ है, हानि हुई है, लॉस हुआ है। तो उसने वो कितने में खरीदा होगा। तो हमें क्या निकालना है, यहाँ पे सीपी निकालना है, कॉस्ट प्राइस निकालना है कि उसने एक्चुअल में कितने का खरीदा था, लेकिन 20,000 में, 8000 में बेचने पर उसको 20% की हानि हुई है। तो आइए देखते हैं इसका आंसर। तो देखो क्या होगा, एसपी कितना है 8000 और लॉस कितना हुआ है 20%। तो वही फॉर्मूला यहाँ पे लगेगा, एसपी इक्वल किसके होता है, CP multiply 1 minus loss divided by 100। SP की जगह 8000, सीपी की जगह हमें सीपी निकालना है 1 माइनस 20 डिवाइडेड बाई 100। जब इसको सॉल्व करेंगे तो देखो क्या लिखेंगे हम, सीपी किसके इक्वल हो जाएगा, 8000 divided by 8000 multiply 100 divided by 80। ध्यान से देखो इस तरह से हो जाएगा। और जब हम इसे सोल्व करेंगे तो हमारा आंसर कितना आ जाएगा, 10,000। तो उसने फ़ोन कितने में खरीदा था, 10,000 में खरीदा था और 20% के लॉस पर उसको 8,000 में बेच दिया। तो ये हमारा क्या हो जाएगा, सीपी कॉस्ट प्राइस हो जाएगा। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन।
क्वेश्चन नंबर फोर देखो क्या कहा गया है, what rate percent per annum will be fourteen thousand sum of the money become twenty one thousand in five year. देखो फोर्टीन थाउजेंड की मनी ट्वेंटी वन थाउजेंड बन जाती है फाइव ईयर में। देखो यहाँ पे तो हमें क्या निकालनी है, रेट निकालनी है, मतलब टाइम हमें दिया गया है, हमें मूल धन जिसे हम कहते हैं प्रिंसिपल दिया गया और अमाउंट दिया गया, तो इनको माइनस करके हम पहले क्या निकालेंगे, एस आई निकाल लेंगे, सिंपल इंटरेस्ट निकाल लेंगे और उसके बाद इसको सॉल्व करते हैं। तो आइए देखते हैं आंसर। तो देखो फर्स्ट क्या है, प्रिंसिपल कितना है फोर्टीन थाउजेंड, अमाउंट कितना है ट्वेंटी वन थाउजेंड, टाइम कितना है फाइव ईयर एंड रेट हमको यहाँ पे क्या करना है, निकालना है। तो सबसे पहले सिंपल इंटरेस्ट निकालेंगे। सिंपल इंटरेस्ट किस तरह से निकाला जाता है, अमाउंट में से जब प्रिंसिपल को माइनस कर दिया जाए, अमाउंट कितना है ट्वेंटी वन थाउजेंड, प्रिंसिपल कितना है फोर्टीन थाउजेंड, तो सिंपल इंटरेस्ट कितना आया सेवन थाउजेंड। सिंपल इंटरेस्ट क्या आया सेवन थाउजेंड। अब हम यहाँ पे क्या निकालते हैं, रेट निकालते हैं। अब हम यहाँ पे क्या निकालते हैं, रेट। जब रेट निकालेंगे तो क्या हो जाएगा, देखो सिंपल आर इक्वल किसकी हो जाएगा, S I multiply hundred divided by P, मतलब कि principal multiply time, P T आएगा, ये आर गलत लिखा गया है यहाँ पे, ये क्या हो जाएगा पी टी। अब देखो जब वैल्यू पुट करेंगे यहाँ पे seven thousand divided by fourteen hundred multiply hundred divided by five, जब इसकी वैल्यू पुट करेंगे तो आंसर जो रेट है वो कितना आ जाएगा यहाँ पर टेन परसेंट आ जाएगा। ध्यान से समझ के करना है। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो क्या कहा गया, fifth question, the selling price of a toy car is five fifty, the profit made by the shopkeeper is twenty percent, what cost price will. Same question है, देखो क्या कर रहा है कि एक एक सेलिंग, एक कार जो सेलिंग प्राइस टॉय है उसकी जो सेलिंग प्राइस है वो कितना है फाइव फिफ्टी, उस पर उसको ट्वेंटी परसेंट का प्रॉफिट हो रहा है, तो हमें कॉस्ट प्राइस निकालना है। तो आइए सॉल्व करते हैं। तो देखो किस तरह से सॉल्व करेंगे। फर्स्ट हम एस पी कॉस्ट प्राइस कितना है फाइव फिफ्टी, प्रॉफिट कितना है ट्वेंटी परसेंट। तो देखो अब यहाँ पे हमें क्या करना है, प्रॉफिट दिया ट्वेंटी परसेंट और कॉस्ट प्राइस सेलिंग प्राइस कितना दिया फाइव फिफ्टी, तो हमें वही फॉर्मूला लगाएंगे यहाँ पे। सेलिंग प्राइस इक्वल क्या होता है, कॉस्ट प्राइस ब्रैकेट में वन प्लस प्रॉफिट। अब प्रॉफिट के टाइम पे हम प्लस कर देते हैं, जब हमने लॉस देखा था तब हमने माइनस किया था, अब हम प्लस कर देंगे। जब इसको सॉल्व करेंगे तो hundred plus twenty divided by hundred तो कितना आ जाएगा one twenty divided by hundred. अब देखो सेम यहाँ पे ये आ गया हमारा जो अभी तक आ रहा था। अब हम क्या करेंगे, कॉस्ट प्राइस ले जाएंगे तो ये one twenty divided by hundred को उल्टा कर देंगे, मतलब hundred divided by one twenty हो जाएगा ये इस तरह से। जब इसको सॉल्व करेंगे तब हमारा आंसर कितना आ जाएगा, यहाँ पे जब हम सॉल्व करेंगे तो देखो यहाँ पे हमारा आंसर कितना आ जाएगा, कॉस्ट प्राइस कितना हो जाएगा forty five four sorry four hundred fifty eight point three three. ठीक है, ये हमारा आंसर आ जाएगा। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। क्वेश्चन नंबर सिक्स में देखो क्या कहा गया, what sum of money lent out sixteen percent annum simple interest would produce ninety six hundred in interest of two years. Interest दिया गया है, कितना दिया गया है, टू टाइम्स कितना दिया गया है, टू ईयर। हमें यहाँ पे जो हम ये कहेंगे जो प्रिंसिपल दिया गया है वो कितना दिया गया है नाइन्टी सिक्स थाउजेंड और रेट दिया गया है हमें, तो हमें यहाँ पे क्या निकालना है, हमें यहाँ पे सिर्फ पी निकालना है। तो पी की वैल्यू हम इजीली निकाल सकते हैं। हमें यहाँ पे क्या दिया गया है, देखो ये दिया गया है सिंपल इंटरेस्ट, सॉरी पी नहीं है, ये पी तो हमें निकालना है, यहाँ पे प्रिंसिपल तो हमें निकालना है। सिंपल इंटरेस्ट नाइन सिक्स जीरो जीरो दिया गया है, आर हमें दिया गया है और टाइम हमें दिया गया है, तो हम इजीली इसको सॉल्व कर सकते हैं। आइए फॉर्मूले में पुट करेंगे।
तो देखिए सबसे पहले हमें सिंपल इंटरेस्ट दिया गया है nine six zero zero, time दिया गया है टू ईयर और आर दिया, रेट दिया गया है हमें सिक्सटीन परसेंट। हमें क्या निकालना है यहाँ पे, प्रिंसिपल निकालना है कि एक्चुअली कितना प्रिंसिपल उसने किया था कि उसको इतना इंटरेस्ट मिल रहा है। तो देखो प्रिंसिपल निकालने का फॉर्मूला क्या होता है, S I multiply hundred divided by R multiply T. ये हमने फॉर्मूला लिया, फॉर्मूले में वैल्यू पुट कर दो ninety six hundred multiply hundred divided by two into sixteen. जब इसको सॉल्व करेंगे तो थर्टीन सॉरी थर्टी थाउजेंड हमारा आंसर आ जाएगा। तो यहाँ पे पी प्रिंसिपल कितना हो जाएगा, थर्टी थाउजेंड। अब करते हैं next question. Question number seven देखो क्या कहा गया है, Kabir deposit one lakh fifteen fifty thousand at the rate four point five per annum is saving account, how much how much money he will got in two years. देखो उसने कितना डिपॉजिट किया है, one lakh fifty thousand, four point five की रेट लगी है, ठीक है, रेट हो गया और टाइम दिया है। हमें क्या निकालना है कि उसका सेविंग अकाउंट में अब कितना होगा। तो पहले तो इंटरेस्ट निकालेंगे, सिंपल इंटरेस्ट कितना हो जाएगा उसका, सिंपल इंटरेस्ट के बाद में दोनों को ऐड कर देंगे क्योंकि फाइनली तो सिंपल जो अमाउंट है वो सिंपल इंटरेस्ट और प्रिंसिपल के साथ में ही होगा। तो आइए देखते हैं इसको सोल्व। तो देखो क्वेश्चन नंबर सेवन में प्रिंसिपल कितना है डेढ़ लाख, रेट कितना है four point five percent and T कितना है, टाइम कितना है टू इयर्स। तो फर्स्ट हम सिंपल इंटरेस्ट निकालते हैं, P R T divided by hundred. तो पी आर टी की वैल्यू पुट करेंगे, डिवाइडेड बाय हंड्रेड कर देंगे, ठीक है। जब इसको सॉल्व करेंगे तो थर्टीन थाउजेंड फाइव हंड्रेड हमारा क्या आ जाएगा, आंसर आ जाएगा। ये क्या है, सिंपल इंटरेस्ट। अब हमें निकालना है फाइनली उसको कितना पैसा मिला, तो उसमें आ जाएगा अमाउंट जिसके अंदर प्रिंसिपल और जो सिंपल इंटरेस्ट है वो ऐड हो जाएगा। तो इन दोनों को जब ऐड कर देंगे तो हमारा आंसर कितना आ जाएगा, one thousand sixty three one lakh sixty three thousand five hundred. ये हमारा फाइनल आंसर हो जाएगा। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर एट में देखो क्या कहा गया है, इन हाउ मैनी ईयर्स, मतलब कि हमें टाइम निकालना है, फर्स्ट में पता चल गया, sum of four thousand yield a simple interest one four four zero twelve percent annum. देखो क्या कहा गया है, प्रिंसिपल हमें दिया गया है, एस आई हमको दिया गया कि फोर थाउजेंड पर सिंपल इंटरेस्ट मिलता है four one four four zero और रेट कितना है ट्वेल्व परसेंट। तो कितने टाइम में मिलेगा ये, तो हमें यहाँ पर टाइम निकालना है। तो सेम फॉर्मूला है, आइए सोल्व करते हैं। तो देखो करेंगे, पहले सिंपल इंटरेस्ट है वन फोर फोर जीरो, जो प्रिंसिपल है वो कितना है फोर थाउजेंड, रेट कितना है ट्वेल्व परसेंट, टाइम हमको यहाँ पर निकालना है। तो टाइम के लिए फॉर्मूला क्या होता है, S I multiply hundred divided by P multiply R. तो वैल्यू पुट कर दीजिए one four four zero hundred four thousand twelve, तो आंसर कितना आ जाएगा थ्री ईयर्स। थ्री ईयर्स कितना है टाइम चाहिए इसको पूरे को, ये जो, जो चार हज़ार पर जिससे क्या मिल सके वन फोर फोर जीरो इंटरेस्ट मिल सके ट्वेल्व परसेंट की रेट पर। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर नाइन देखो क्या कहा गया है, mister Ramandeep purchased a house fifteen lakh forty nine thousand seven hundred and spend forty thousand thirteen three hundred its repairing. इतने में खरीदा और इतना इसने रिपेयरिंग में लगाया, तो टोटल अमाउंट हमारा क्या हो जाएगा, इसका कॉस्ट प्राइस हो जाएगा, ये ध्यान रखेंगे। तो फर्स्ट कॉस्ट प्राइस निकालेंगे यहाँ से इन दोनों को ऐड करके। To make a five percent profit at what price should be sell the house. अच्छा अब इसका कॉस्ट प्राइस आ गया, वो कह रहे हैं इसको पाँच परसेंट प्रॉफिट पे वो बेचना चाहता है, तो कितनी अमाउंट में उसको बेचना है। तो देखो पहले क्या करेंगे, इन दोनों को ऐड कर लेंगे, फाइनल एग्जैक्ट कॉस्ट प्राइस निकल जाएगा, फिर उसका फाइव परसेंट निकालेंगे, वो भी ऐड करेंगे, तब हमारा निकल जाएगा कि उसको कितने में बेचना है। देखो सोल्व करते हैं इसको।
अब देखो कॉस्ट प्राइस, कॉस्ट प्राइस कितना है 15,49,700, ठीक है। उसके बाद में ये जो ये क्या था, ये हम उसने रिपेयरिंग में लिखा, ये क्या हो गया रिपेयर जो लगाया था 14,300। अब जब इसको टोटल ऐड कर दिया तो ये फाइनली क्या निकला कॉस्ट प्राइस, ये कितना हो गया कॉस्ट प्राइस। अब वो इस कॉस्ट प्राइस पे 5% क्या चाहता है, प्रॉफिट चाहता है, तो इसका हम 5% निकालेंगे। किस तरह से निकालेंगे, इसको फाइव बाई हंड्रेड से मल्टीप्लाई कर देंगे। जब करेंगे तो 2,54,500 ये क्या आ जाएगा, ये जो उसका प्रॉफिट है वो आ जाएगा। तो इतने में तो उसने खरीदा, ये उसका प्रॉफिट वो चाहता है, तो अब टोटल उसको कितने में बेचना चाहिए, तो इन दोनों को ऐड कर देंगे, ये हो जाएगा कॉस्ट प्राइस, ये हो ये सॉरी ये हो गया उसका प्रॉफिट जो वो चाहता है, ये है उसका कॉस्ट प्राइस। जब सेल करेंगे तो 53,44,500 क्या आ जाएगा उसका एग्जैक्ट वो आ जाएगा, सेलिंग प्राइस इतना आ जाएगा जब उसको 5% क्या मिले, प्रॉफिट मिले। अब देखते हैं लास्ट क्वेश्चन, लास्ट क्वेश्चन है, देखते हैं। A memorial trust donates 6 lakhs at school to simple interest on which to be used to awarding scholarship of student obtaining first three position at the school examination of 7th class every year. In the in earn of the interest 12% and annum, the value of the three scholarship are equal the find of the each scholarship. देखो क्वेश्चन में क्या कहा जा रहा है कि एक ट्रस्ट है जो स्कूल में 6 लाख रुपीज़ देती है, ठीक है। अब उसका जितना इंटरेस्ट मिलता है ना, इस 6 लाख का जितना भी इंटरेस्ट मिलता है वो क्या करते हैं, 7th क्लास के जो स्टूडेंट्स हैं जो पोजीशंस पे आते हैं उनको दे देते हैं, ठीक है। अब वो कह रहे हैं कि इंटरेस्ट कितना है 12%, तो अब जो स्कॉलरशिप है वो तीनों बच्चों को इक्वल है, मतलब तीनों को बराबर बच्चे मिलते हैं, तो हर एक को कितना मिलेगा। तो फर्स्ट हम इसका 12% निकालेंगे कि 12% किसका है, फिर उसको 3 में डिवाइड कर देंगे। तो आइए सोल्व करते हैं। तो देखो किस तरह से सॉल्व करेंगे। फर्स्ट हमने निकाला प्रिंसिपल कितना हो गया 6 लाख, रेट कितना हो गया 12%, ठीक है, और टाइम कितना है 1 ईयर, ठीक है। अब देखो सिंपल इंटरेस्ट का फॉर्मूला P R T multiply 100, हम इसको जो वैल्यू पुट करेंगे पूरा तो हमारा सिंपल इंटरेस्ट आ जाएगा कि इसका सिंपल इंटरेस्ट कितना है 72,000 सिंपल इंटरेस्ट आ गया। ये कितना है सिंपल इंटरेस्ट जो कि उन तीनों लड़कियों को मिलना है, और ये कहा गया कि तीनों लड़कियों को इक्वल मिलना है, तो हम क्या करेंगे, if the 3 of the are equal them, अगर तीनों क्या है इक्वल मिल रहा है तो हम क्या करेंगे डिवाइडेड बाय 3, हम यहाँ पे क्या कर देंगे डिवाइडेड बाय 3 कर देंगे, तो हमारा आंसर कितना आएगा 24,000। हर लड़की को कितना मिलेगा 24,000। देखो इस तरह से आप इसको यहाँ पे लिखेंगे, थोड़ा क्लियर नहीं है। If 3 of them are equal them 72,000 divided by 3, तो हर को कितना मिलेगा 24,000। तो ये थे हमारी आज की असेसमेंट वर्कशीट, थोड़ी सी लेंथी थी, वर्कशीट को कंप्लीट करके अपने टीचर को ज़रूर चेक करवाइए और प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए। Thank you guys.